स्वागत है दोस्तों, आप देख रहे हैं Kahani Kursi Ki और जो खबर आई है इसका इंतजार बड़े दिन से, बड़े दिनों से था। 8 अगस्त से अविश्वास प्रस्ताव पर चर्चा शुरू होगी लोकसभा के अंदर और 10 अगस्त को प्रधानमंत्री उसका जवाब देंगे। लोकसभा की बिजनेस एडवाइजरी कमेटी ने यह फैसला कर लिया है। 8, 9, 10 ये 3 तारीख अविश्वास प्रस्ताव के लिए रखी गई है, यानी अब ये पूरा एक हफ्ता और है। विपक्ष इस बात पर भी लगातार सरकार के ऊपर हमला कर रहा है, आरोप लगा रहा है। ये पहली बार देखा जा रहा है कि अविश्वास प्रस्ताव का नोटिस स्पीकर ने स्वीकार कर लिया हो और उसके बाद बिजनेस एज यूजुअल चल रहा है, यानी सरकार अपने बिल पेश कर रही है, हंगामे में उनको पास भी करा रही है, जबकि परंपरा यह है कि एक बार जब अविश्वास प्रस्ताव का नोटिस दे दिया जाए तो जल्द से जल्द उस पर चर्चा करानी होती है। अब तक ऐसा हुआ है और उस बीच में कोई और विधायी काम नहीं होता है। लेकिन सरकार का कहना है कि ऐसा कोई नियम नहीं है, कोई कानून नहीं रोकता हमें कि हम कोई और काम ना करें और सबसे पहले अविश्वास प्रस्ताव पर ही बात हो। बहरहाल अब तो तारीख आ चुकी है, 10 तारीख को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी लोकसभा में बोलेंगे और अविश्वास प्रस्ताव पर जो चर्चा हुई है उसका वो जवाब देंगे। जावेद साहब, अब जाहिर है विपक्ष अभी इस पर भी कमेंट्स करेगा कि इतना लंबा वक्त आपने क्यों दिया, नोटिस दिए हुए कई दिन हो चुके हैं, ये काम तो 2 दिन के अंदर हो सकता था। अब अगला मंगलवार तब तो चर्चा शुरू होगी, तो समझ लें कि नोटिस के बाद लगभग 8-9 दिन का वक्त बीत जाएगा वर्किंग डेज का, जब आप चर्चा कराएँगे।
हाँ, तो बहुत सी पेंडिंग लेजिस्लेटिव बिजनेस है, बिल्स हैं, बहुत सी चीज़ें हैं जो होनी हैं, उसके बाद टाइम ही कितना रह जाएगा, शायद ग्यारह या ग्यारह को
ग्यारह को आखिरी है।
नहीं, नहीं, वो तो कह रहे थे पहले आप अविश्वास प्रस्ताव पर चर्चा कराइए, बिजनेस बाद में।
आखिरी दिन ही है। हाँ, नहीं तो अमूमन ये भी हो सकता था कि पहले अविश्वास पे प्रस्ताव पे चर्चा हो जाए, उसके बाद जो चार पाँच दिन बचेगा उसमें जो बिल्स हैं वो पास हो जाएँगे। लेकिन ये तो स्पीकर डिसाइड करता है, बिजनेस एडवाइजरी कमेटी डिसाइड करती है कि कोई रिटन रूल नहीं है, कन्वेंशन है, परंपरा है कि फ़ौरन हो जाता है। और इसमें इसमें सरकार गिरने या बनने का तो सवाल नहीं है ना, तो वो अर्जेंसी नहीं है।
बिल्कुल
वो अर्जेंट अर्जेंट मसला सिर्फ ये है कि चर्चा हो, वो भी खास तौर पे मणिपुर पे हो और और भी मुद्दे होंगे, लेकिन खास तौर पे मणिपुर तो वो आ गया है। लेकिन ये कोई रिटर्न रूल नहीं है, प्रदीप जी बेहतर बताएँगे कि कि जिस दिन नोटिस दे दिया गया उसी के दूसरे दिन।
नहीं, उसमें यह भी है, फिर जो भी आपने बात कही कि ये सरकार की अर्जेंसी को दिखाता है कि आप मणिपुर को कितना अर्जेंट मुद्दा मानते हैं कि आप उस पर चर्चा नहीं कराना चाह रहे हैं। राज्यसभा में तो रूल का, रूल का झगड़ा चल रहा है, उस पर ही कहा जा रहा है कि अब कुछ, कुछ लोग हैं जो चाहते हैं कि भाई आप 267 पर ना अड़िए, वो दो ढाई घंटे की जितने की भी चर्चा सरकार तैयार है उस करा लीजिए।
हाँ, लेकिन लेकिन उसमें सिर्फ वो दो ढाई घंटे के नहीं, उसमें फिर ये है कि कोई भी, जैसे मेरे पास है, अगर आप इजाज़त दें तो मैं पढ़ के सुना सकता हूँ कि देखिए, it
जी
It shall not contain arguments, inferences, ironical expressions, imputations. It shall not refer to conduct or character of persons. It shall be respected to restricted to matter of recent occurrences. उसमें बड़ी बंदिशें हैं।
अच्छा,
ये दो ढाई घंटे वाला जो टू, तो हाँ एक सौ छिहत्तर वाली जो एक अगर वाप अगर तीन दिन की बहस हो सकती है लोकसभा में, तो राज्यसभा में दिन भर की या दो दिन की क्यों नहीं हो सकती?
एक सौ छिहत्तर वाली हाँ।
इस मुद्दे पे क्या भाई, इससे सरकार गिरनी तो है नहीं। राज्यसभा में तो वैसे भी अगर सरकार के पास मत नौ भी हो तो भी नहीं गिरती है। लोकसभा में तो गिरने का कोई सवाल ही नहीं, तीन सौ तैंतीस और एक सौ चौवालीस है। हो सकता है इसमें से और भी संख्या कुछ बढ़ घट जाए। बीजेडी क्या करेगी, वाईएसआर कांग्रेस ने ऑलरेडी कह दिया है, वो टीआरएस वाले क्या कहेंगे, सॉरी बीआरएस के लोग, तो बहुत से लोग एक एब्सटेंशन भी हो सकते हैं, हो सकता है।
भाई साहब क्या करेंगे?
तो वहाँ भी अगर बहस हो जाएगी तो क्या होगी? सरकार की वहाँ भी बहुमत है, सरकार जो पक्ष लोकसभा में रखेगी वही राज्यसभा में भी रखेगी, इसमें कोई इतना बड़ा मसला नहीं है।
हम्म
और जहाँ तक ये सवाल है ना कि प्रधानमंत्री बोले, तो प्रधानमंत्री in the course of the debate he can intervene. प्रधानमंत्री तो कभी भी इंटरवीन कर सकते हैं, उनको इनिशिएट थोड़ी करना है जब, या उनको रिप्लाई नहीं करना है, वो वो सुओ मोटो इंटरवीन कर सकता है।
नहीं, लेकिन मांग तो यही है ना कि पहले प्रधानमंत्री बोले फिर चर्चा।
देखिए, क्योंकि बिल्कुल कम्युनिकेशन ठप है दोनों साइड से, कोई नेगोशिएशन नहीं है कुछ। पहले ये प्रदीप जी जब जिन दिनों में हम लोग डेली कवर करते थे पार्लियामेंट, ऐसा लगता था कि बिल्कुल ओह सिनेडाई हो जाएगा, कुछ नहीं, दो मिनट फिर रास्ता निकलता था स्पीकर के चैम्बर में, बैक चैनल कॉन्टैक्ट होते थे। अब तो यहाँ ऐसा है कि अगर एक पब्लिक फंक्शन में साथ दिख जाते हैं तो अगर कोई बैक चैनल कॉन्टैक्ट होगा और पता चल गई लीक हो गई तो तो वो पता चल सकता वो पार्टी से ही बर्खास्त हो जाएंगे दोनों साइड से। अभी ये पोजीशन है। आप देखिए कि सेंट्रल हॉल में जहाँ नॉर्मल मतलब लोग रिलैक्स रहते हैं, चाय पीते हैं, कॉफ़ी पीते हैं, दोनों साइड के एमपीज जो हैं एक दूसरे से ज़रा कतराते हैं।
अच्छा,
they don't, वो कि कहीं देखा ना, ऐसा ना हो कि दिख जाए साथ बैठे हुए।
दुआ सलाम से ही बचते हैं।
नॉर्थ एवेन्यू में, साउथ एवेन्यू में बिल्कुल एक दूसरे के पड़ोसी हैं, एक दूसरे के घर पे खाना खाते हैं, publicly they can not be seen together. अब ये माहौल हो गया है दुर्भाग्यपूर्ण।
जी, अब तारीख आई चर्चा की, जो जावेद साहब ने कहा कि भाई अविश्वास प्रस्ताव पर तीन दिन की चर्चा करा हो रही है, राज्यसभा में भी एक दिन की चर्चा हो जाती। ऐसा लग रहा है कि ये कहीं नाक की लड़ाई बन गई है, ईगो की लड़ाई बन गई है
हाँ, वही बात वही।
ईगो की लड़ाई बन गई है।
दोनों तरफ से।
लेकिन गृह मंत्री ने हाउस में खड़े होकर कहा इसी नियम के तहत कि कोई हर्ज नहीं है, आप एक दिन बाद चर्चा कीजिए, दो दिन कीजिए, जितने जितना समय चाहिए उतना चर्चा कीजिए। जो वो दूसरी शर्त है कि पहले प्रधानमंत्री का बयान हो, उसके लिए सरकार तैयार नहीं है।
हम्म
तो नियम का तो मामला है ही। टू टू सिक्सटी सेवन की जितनी नोटिस आई चेयरमैन ने सब रिजेक्ट कर दी। वन सिक्सटी से वन सेवेंटी सिक्स की एक्सेप्ट कर ली और कल तो शुरू भी करा दी बहस, जो विपक्ष ने चलने नहीं दी।
वो सब मान ली।
<clears throat> लेकिन देखिए ये नियम और परंपरा परंपरा जब ये थी कि जब नोटिस आया तो चर्चा शुरू हो गई, तब ऐसा नहीं होता था कि विपक्ष कोई लेजिस्लेटिव बिजनेस होने ही ना दे। अगर मान लीजिए जिस दिन से संसद का सत्र शुरू हुआ, लेजिस्लेटिव बिजनेस जो है वो नॉर्मल ढंग से संसद चल रही होती, तो मुझे नहीं लगता है कि नोटिस आने के बाद जो है चर्चा में इतना समय लगता। सरकार को लग रहा है कि विपक्ष का तो जो है लक्ष्य हासिल हो जाएगा जैसे ही अविश्वास प्रस्ताव पर चर्चा हो जाएगी, उसके बाद वो स, अगर सदन नहीं चलने देंगे तो हमारा लेजिस्लेटिव बिजनेस कहाँ जाएगा। और नियम तो अब, अब ये भी जरूरी नहीं कि प्रधानमंत्री जवाब दे, जो नियम है, हाँ परंपरा है लेकिन नियम नहीं है।
अच्छा,
एक बार ऐसा हो चुका है।
अविश्वास प्रस्ताव पर अंत में प्रधानमंत्री जवाब दे जरूरी नहीं है।
हाँ, ये 1981 में इंदिरा गांधी प्रधानमंत्री थी, अविश्वास प्रस्ताव आया, वो विदेश में थी इसलिए जवाब उसका आर वेंकटरमन ने दिया जो वित्त मंत्री थे और नंबर टू थे।
जी,
तो ये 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 भी कोई नियम में नहीं है कि प्रधानमंत्री ही जवाब देंगे, सरकार की ओर से जवाब आना चाहिए जो मामला है, और वो मंत्रिमंडल की सामूहिक जिम्मेदारी होती है, तो इसलिए जो है अगर प्रधानमंत्री नहीं है तो नंबर दो भी दे सकता है।
ठीक है। नहीं, कल तो मैंने डेरेक ओब्रायन साहब का बयान सुना, अंग्रेजी में वो बोल रहे थे और वो तो ये कह रहे थे कि Mister Prime Minister who the hell do you think you are, आप अपने आप को समझते क्या हैं? इस सदन के अंदर जवाहरलाल नेहरू साहब से लेकर के अटल बिहारी वाजपेयी जी ने आकर के अहम मुद्दों पर बात की है, जवाब दिया है, सदन को कॉन्फिडेंस में लिया है, ये बोला उन्होंने।
ये क्या भाषा है? Who the hell do you think you are? He is prime minister of India, देश के प्रधानमंत्री हैं। हम उसकी बात, हम उनकी राय से, उनकी राजनीति से इत्तेफाक नहीं रखते, लेकिन देश का प्रधानमंत्री कल को मैं हो जाऊं, प्रदीप जी हो जाएं, तो जो प्रधानमंत्री तो प्रधानमंत्री है। देवेगौड़ा भी प्रधानमंत्री थे, गुजराल साहब भी प्रधानमंत्री थे। आप बहुत सी, मुझे एक बार याद है वीपी सिंह जब प्रधानमंत्री थे और मंडल कमीशन आ गया, तो उस वक्त भी राजनीति में बड़ी कटुता आ गई थी और उनके खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव हुआ क्योंकि वो आडवाणी जी को अरेस्ट कर लिया था। और उसके बाद तो कांग्रेस पार्टी के एक फूलपुर से एमपी होते थे, मैं उनका नाम राम नहीं नहीं रामपूजन पटेल नहीं, रामपूजन पटेल तो उनके साथ वो कांग्रेस पार्टी में थे।
और रामपूजन पटेल, फूलपुर से वही थे।
वो वीपी सिंह से, वो क्योंकि इलाहाबाद फूलपुर पास था, उनकी वहीं से चलते थे।
जी
वो आके, अभी हाउस असेंबल नहीं हुआ था, कांग्रेस के मेंबर्स पहले आ गए थे, वो विपक्ष में बैठे थे, उठ के आए और वीपी सिंह जहाँ प्रधानमंत्री बैठते हैं वहाँ पे कुछ लिख के कि अब आपका टाइम ख़त्म और चले गए। फ़ौरन उठ के वो वाजपेयी जी नहीं, वाजपेयी जी नहीं, किसी ने कोई एक उठ वो पेपर उठाया, उसको पढ़ा, फिर वो कांग्रेस वहाँ से माधवराव सिंधिया आए और उन्होंने माफ़ी मांगी फॉर्मली।
अच्छा।
भाई ये आ, आपकी किसी से पॉलिटिकल मतभेद हो सकते हैं, लेकिन दुश्मनी थोड़ी हो गई है भाई कि एक दूसरे के चेहरा देख के। मैं एक बार नेशनल इंटीग्रेशन काउंसिल की मीटिंग चली थी जब ये अयोध्या प्रकरण चल रहा था, खूब बहसा बहसी हो रही थी, कल्याण सिंह की गवर्नमेंट को डिसमिस करो। उसके बाद डिनर के लिए लोग ब्रेक हुए, मैंने मुरली मनोहर जोशी और कांग्रेस के लीडर्स को, मुरली मनोहर जोशी उनको समोसा खिला रहे, चंद्रशेखर जी अटल बिहारी वाजपेयी के साथ बैठे हुए थे। ये ये कम्युनिस्ट हरकिशन सिंह सुरजीत और बीजेपी का कहीं से कुछ आंकड़ा मिलता था क्या पब्लिकली? वो और अडवाणी जी बैठे बात कर, तो बात करके
नहीं, नहीं वैसे तो डेरेक साहब की जो लीडर है वो भी आम भेजती हैं मोदी जी के लिए।
बिल्कुल ठीक बात है, इसमें क्या बुराई है भाई, भेजना चाहिए एक दूसरे के साथ, जाति दुश्मनी थोड़ी। आप हिंदुस्तान पाकिस्तान के प्रधानमंत्री आम और शॉल का आदान प्रदान कर सकते हैं, आपस में जो विपक्ष और प्रतिपक्ष के नेता हैं वो नहीं कर सकते।
ठीक है सर, मैं हर्षवर्धन जी आता हूं जरा। अगली खबर जो है वो भी पार्लियामेंट की बातों से जुड़ी हुई है। नरेंद्र मोदी ने कल एनडीए के सांसदों से मुलाकात का सिलसिला एक शुरू किया है और कल उन्होंने बहुत सारे अपने पार्टी के एमपी से मुलाकात की थी। उसमें से जो बात निकल करके बाहर आई है उसमें तो जो नेता मौजूद होता है वही बाहर आकर के बताता, बाकी कैमरे पर तो कुछ होता नहीं है। तो ये ये कहा, ये बताया गया कि प्रधानमंत्री ने उस सब उस मुलाकात में अपने सांसदों से ये कहा है कि देखिए हम तुष्टिकरण नहीं संतुष्टिकरण पर चलने वाले लोग हैं। और दो उदाहरण उन्होंने दिए। उन्होंने कहा कि नीतीश कुमार हमसे बहुत छोटी पार्टी बन गए थे चुनाव के बाद, 20 के चुनाव के बाद, हमने लेकिन कहा था तो हमने उनको मुख्यमंत्री बनाया। दूसरा अकाली दल, ये वो एनडीए के लिए कह रहे थे कि हम कैसे गठबंधन धर्म निभाते हैं।
हम्म।
ये अकाली दल के की सरकार में हमारे भी ठीक ठाक विधायक थे और हमने वो आ गए थे।
तेईस में से सत्रह आ गए थे और इन्हीं के समर्थन से सरकार बनी, वरना सरकार न बनती।
उन्होंने कहा हमें वादा हमें वादा किया गया था कि आपका डिप्टी सीएम बनेगा, उन्होंने वादा करने के बाद भी डिप्टी सीएम नहीं बनाया, हमने दोबारा उनसे मांग तक नहीं की कि आपने हमको उप, उप मुख्यमंत्री नहीं दिया। तो ये गठबंधन धर्म है, आप भी इसी भावना पर चलिए। मतलब वो दिखाना चाहते हैं हम बड़े दिल की राजनीति करते हैं।
नहीं, मुझे लगता है कम से कम भारतीय जनता पार्टी पर यह आरोप कोई नहीं लगा सकता है। अभी की राजनीति में चूंकि भारतीय जनता पार्टी बहुत बड़ी हो गई है, और मैं मैं वही कहने जा रहा हूं, और विशेष करके जो सबसे बड़ा उदाहरण है वो महाराष्ट्र का है, तो वहां लगता है कि अरे ये क्या हो गया।
उद्धव ठाकरे से पूछिए।
लेकिन राजनीति में एक चीज समझने की होती है, जब बाला साहब ठाकरे थे तो वो महाराष्ट्र के निर्विवाद सबसे बड़े नेता थे। प्रमोद महाजन, गोपीनाथ मुंडे उनके घर पर जब जाते थे मातोश्री में तो कद का बड़ा फर्क हुआ करता था, एक स्नेह का भाव था। अब उद्धव ठाकरे नरेंद्र मोदी की भारतीय जनता पार्टी में भी सोचेंगे कि वो उसी भाव में रहे, और वो भी तब जब चौवन और 122, 105 इसके बाद भी सोचेंगे। और उसके बाद हम ये विमर्श कैसे खड़ा होने दे सकते हैं कि भारतीय जनता पार्टी सबको खा जाती है? अगर भारतीय जनता पार्टी सबको खा जाती तो तीसरे नंबर की पार्टी हो गए, चौवालीस पैंतालीस विधायक, भारतीय जनता पार्टी के सतहत्तर अठहत्तर विधायक, तो उसको तो बिल्कुल नहीं बनने देना चाहिए था। और सच बात यह है कि नीतीश कुमार का अपना आत्मबल नहीं कह रहा था। उनका चेहरा आप देखिए, मैं कहता हूं याद करिए, वो विजुअल चलाना चाहिए टीवी चैनलों पर। जब नतीजे आए और बड़ी मुश्किल से नीतीश जी की और भाजपा वाली सरकार बन गई, तो नीतीश जी का चेहरा ऐसे बता रहा था कि वो मुख्यमंत्री पद के योग्य नहीं खुद को मानते हैं। लेकिन फिर भी अमित शाह ने कहा कि ना, हमारे लोग कुछ भी कहें, हमने आपको वादा किया, तो आप दोनों जगह देख लीजिए। लेकिन चूंकि राजनीति में होता क्या है, कई बार आप तय कर लेते हैं, आपको लगता है कुछ अवसर मिल रहा है तो उसको लपक लो। उद्धव जी को लगा कि ये अवसर है, जिस तरह की राजनीति है उसमें बड़े पीड़ित हैं सब, तो कांग्रेस और शरद पवार हमें सर, समर्थन दे देंगे। सारा खेल यहां से शुरू हुआ। लेकिन उसके बावजूद उत्तर प्रदेश हो, बिहार हो, महाराष्ट्र हो, कहीं भी जहां कर पंजाब हो, जहां भी भारतीय जनता पार्टी अपने सहयोगियों के साथ है, उनके लिए छोड़ा है। बड़ा छोटा सा पार्टनर है अपना दल, उसके लिए भी जिस तरह से भारतीय जनता पार्टी सीटें छोड़ देती है, अपने लोग, उनके लोग नाराज होते हैं।
जी।
और बिहार का तो बड़ा उदाहरण है, जीती हुई लोकसभा की सीटें छोड़ दी, कौन करता है भाई? तो मुझे लगता है कि ये कोई बहस की बात नहीं है, ये सब जानते हैं।
नहीं देखिए,
ये नीतीश कुमार से अच्छा कौन जानता है, उद्धव से अच्छा कौन जानता है और सुखबीर बादल से अच्छा कौन जानता है। लेकिन राजनीति है, उनको तब लगा था कि चलो हरसिमरत कौर बादल इसी मौका उपयोग कर ले।
लेकिन हाल के उद्धव ठाकरे के साथ जो हुआ, शरद पवार के साथ जो हुआ, और नीतीश कुमार तो इस बात को कहते ही रहे हैं, तो ऐसे में अगर प्रधान बीजेपी बात करती है उदार हृदय वाली राजनीति की, तो लोग कहेंगे कि हाथी के दांत दिखाने खाने की और।
नहीं नहीं नहीं, उदार की बात जरूर मानी जानी चाहिए। क्यों, क्या किया 2019 के चुनाव के दौरान उद्धव ठाकरे ने? शरद पवार ने उद्धव ठाकरे से बात की, कहा कि 122 सीटें हैं अभी बीजेपी की, इस चुनाव में अगर उससे ज़्यादा आ गई तो बीजेपी अकेले सरकार बनाएगी, तुम्हारी राजनीति खत्म, मेरी राजनीति खत्म। तो इसलिए ज़रूरी है कि बीजेपी की सीटें कम हो। तो एनसीपी और शिवसेना ने मिलकर बीजेपी को कई जगह बीजेपी के उम्मीदवारों को हराया। ये बात बीजेपी को पता थी, इसके बावजूद जो नतीजा आया, गठबंधन को बहुमत मिला, तो बीजेपी ने ये, ये नहीं कहा कि हम कोई दूसरा साथी तलाशेंगे, तब भी उद्धव ठाकरे के साथ सरकार बनाने को तैयार थे।
लेकिन आप कह रहे हैं उन्नीस के चुनाव में उद्धव ठाकरे ने बीजेपी को नुकसान पहुंचाया चुनाव में।
हाँ, बिल्कुल नुकसान पहुंचाया था। और, और ये, ये बात तीनों को पता है, शरद पवार को भी पता है, उद्धव ठाकरे को भी और बीजेपी को भी। और ईगो का सवाल उद्धव ठाकरे के लिए हो गया था। सीटों के तालमेल की बातचीत के लिए उन्होंने कहा अमित शाह को मातोश्री आना पड़ेगा।
हम बीजेपी के दफ्तर तो छोड़िए, किसी तीसरी जगह भी नहीं जाएंगे।
जी।
तो ये ये इस तरह की चीजें चल रही थी। ऐसे में जब नतीजा आया और उद्धव ठाकरे ने देखा कि अगर ये तीन मिल जाए तो सरकार बन सकती है, तो उन्होंने खट से जो है पाला बदल लिया।
चले ठीक है। मैं जरा अब आज की जो बिल वाली बात है, अरविंद केजरीवाल का की राजनीति इस पर बड़ी निर्भर कर रही है इस वक्त, उसकी बात हम कर लें। पार्लियामेंट में दिल्ली का जो बिल है वो आने वाला है सर्विसेज का, और लोकसभा से तो ये पास हो जाएगा, लोकसभा में ही आज शायद पेश होगा ये। और इसके बाद जो सवाल सबसे बड़ा है वो ये है कि अरविंद केजरीवाल क्या करेंगे। आज अगर लोकसभा में पास हो जाएगा, कल इसको राज्यसभा में रखा जाएगा, कल ही हो जाना चाहिए। और राज्यसभा में अभी तक जितनी जानकारी आई है, पब्लिक डोमेन में जो जानकारी है, खासकर वाईएसआर कांग्रेस के जगनमोहन रेड्डी के समर्थन देने के बाद उन्होंने ऐलान कर दिया कि मैं इस बिल पर सरकार के साथ हूं, केंद्र के साथ हूं। तो माना जा रहा है राज्यसभा में भी बीजेपी को दिक्कत नहीं होनी चाहिए इस बिल को पास करा लेने में। जावेद साहब, पहली बात तो ये आपको लगता है कि संख्या बल है सरकार के पास
बिल्कुल आराम से, लोकसभा की तो बात ही नहीं करनी चाहिए, राज्यसभा में भी उनके पास मेजोरिटी भी है और और भी लोगों को मैनेज कर लेंगे एब्सटेंशंस के थ्रू, टैसिट सपोर्ट के थ्रू।
राज्यसभा में?
जैसे बीजू ये नवीन पटनायक की पार्टी है, वो क्या करेगी, वाईएसआर वाईएसआर कांग्रेस तो उन्होंने कह ही दिया है, वैसे ही टीआरएस को भी से भी कुछ हो जाएगा।
ठीक है, उन्होंने कह ही दिया है,
अगर
बीआरएस ने शायद कमिट कर दिया है कि हम केजरीवाल के साथ हैं, उन्होंने कमिट कर
अच्छा अच्छा अगर बीआरएस कर भी देता है केजरीवाल के किसको कमिटमेंट को ऑनर और उनके खिलाफ भी वोट करता है तो भी इनके पास संख्या है, ये पास हो जाएगा।
दिया। 112 एनडीए के हैं, उनको 120 चाहिए, 9 हैं वाईएसआर कांग्रेस के। अगर उन्होंने सीधा सीधा सपोर्ट कर दिया तो तो बात ही खत्म हो जाती है,
नहीं, अगर वो एब्सटेन भी करते हैं तो then the
तो नीचे आ जाएगी संख्या।
नंबर नीचे आ जाएगा।
number नीचे
नहीं, अब सवाल जो हमें भी बहुत से लोग पूछते हैं इस प्रोग्राम के दौरान और कई दिनों से पूछ रहे हैं, सवाल ये या उठता है कि क्या ये मामला निकल जाने के बाद, और जिसकी सूरत यही दिख रही है कि बिल पास हो जाएगा, केजरीवाल साहब के लिए मुश्किल होगी, क्या अरविंद केजरीवाल इंडिया अलायंस में बने रहेंगे? कहीं उनका उनका सपोर्ट अलायंस को कंडीशनल तो नहीं है इस बिल तक?
नहीं, वो वो अरविंद केजरीवाल थोड़ा गन पॉइंट डिप्लोमेसी करते हैं कि कर दीजिए वरना ना।
डिप्लोमेसी भी गन पॉइंट वाली।
हाँ।
तो वो जो उन्होंने पटना में किया था वो थोड़ा मुझे लगता है पॉलिटिकल नासमझी का सबूत था, इवेंचुअली हो गया। देखिए कांग्रेस पार्टी इनको पसंद करे ना पसंद करे, लेकिन कांग्रेस पार्टी का जो अभी तक स्टैंड रहा है इस इशू पे, अगर कांग्रेस इसका समर्थन कर देती है इस बिल का तो वो बिल्कुल वो वो, वो सारे अपने प्रीवियस स्टैंड से कॉन्ट्रडिक्शन होता, तो तो उनको करना ही था कांग्रेस पार्टी को। उन, उनको जो, और वो बीजेपी के साथ रह के वो उनको इसलिए फ़ायदा नहीं कि जिनको वोट करना है वो ओरिजिनल टीम को वोट करेंगे, वो बी टीम को नहीं वोट करेंगे। उनको ये लगता है कि यहाँ दबा दो, थोड़ा बार्गेन करके पंजाब में, हरियाणा में, राजस्थान में कोशिश उनकी है कि और जगहों पे कुछ सीटें मिल जाए जो वहाँ बीजेपी इंडिया अलायंस में उनको नहीं मिलने वाली है। तो वो इसलिए वो, या मुझे नहीं लगता कि अब वो पाला बदलेंगे, फिलहाल इस इलेक्शन तक तो यहीं रहेंगे।
प्रदीप जी?
नहीं, बिल्कुल मैं सहमत हूँ इस बात से। उनको देखिए, अपनी नेशनल पॉलिटिक्स को अगर रेलेवेंट बना के रखना है तो उनको चाहिए लोकसभा में कम से कम 10, 12, 15, 20 सीटें। अभी दो चुनाव से लगातार, पहले चुनाव में पंजाब से चार सीट मिली थी, दूसरे चुनाव में एक सीट मिली।
हम्म।
तो आप 543 में एक सीट लेकर राष्ट्रीय राजनीति की बात करेंगे तो इससे ज्यादा हास्यास्पद बात क्या होगी?
नहीं, नहीं सर, इसमें क्योंकि देखिए हम पहले तक ये मानते थे कि अरविंद केजरीवाल की ज्यादा जरूरत है ये अलायंस या कांग्रेस पार्टी का साथ, खासकर दिल्ली और पंजाब में, अगर उन्हें लोकसभा की कुछ सीटें जीतनी है तो। लेकिन कल जो खबर आई, जो छपी हुई खबर, हमने चर्चा भी उसकी की कि मल्लिकार्जुन खड़गे साहब ने अरविंद केजरीवाल से बात की और कांग्रेस पार्टी ने जो सीट शेयरिंग का फॉर्मूला डिस्कस किया अरविंद केजरीवाल से, उसमें अपने लिए कम सीट मांग रही है। वो इस बात के लिए तैयार हैं कि आप दिल्ली में पांच लड़िए, यानी केजरीवाल पांच लड़े, कांग्रेस दो लड़े। पंजाब के अंदर आठ कांग्रेस लड़े, पांच आम आदमी पार्टी, आठ आम आदमी पार्टी लड़े, पांच कांग्रेस पार्टी लड़े।
नहीं, उल्टा, हाँ,
तो यहां तो ऐसा लग रहा है जरूरत कांग्रेस की है।
दोनों की है। कांग्रेस की भी जरूरत है। कांग्रेस को भी मालूम है कि दिल्ली में अकेले लड़ेंगे कुछ नहीं मिलेगा। तो अगर इस अलायंस में दो सीटें अगर मिल जाती हैं, अगर दो जीत जाते हैं, जो जिसकी संभावना कम है, लेकिन ऐसा हो भी सकता है, तो कांग्रेस को फायदा ही फायदा है। उसी तरह से पंजाब में कांग्रेस लगातार नीचे जा रही है, उसका ग्राफ कहीं से मतलब उठना तो छोड़िए, ठहर भी नहीं रहा है।
हम्म।
तो ये लगता है कि अब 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 ये अननोन है कि लोकसभा में आखिर केजरीवाल को पंजाब में कितना कितनी सफलता मिलेगी। अभी दो चुनाव से कोई बड़ी सफलता तो दिखी नहीं है, लेकिन केजरीवाल को लगता है कि हम ज़्यादा जीत सकते हैं, तो यहाँ थोड़ा सा कंसीड कर लो, बाकी जगह सीट मांगो।
आपका मानना है कुछ लोग जो कहते हैं कि अरविंद केजरीवाल एक पॉलिटिकल मैवरिक हैं, कब क्या कर दें कुछ पता नहीं, कम से कम अब इस वक्त वो चुनाव तक इस, इसी इसी ओर रहेंगे।
नहीं, लेकिन उनके उनके पागलपन में एक मेथड है कि हमारा फायदा कहाँ है, इस बात को वो समझते हैं और अपने फायदे के लिए वो वो कोई भी स्टैंड ले सकते हैं।
हम्म।
बीजेपी से फायदा हो रहा हो रहा हो तो बीजेपी,
और इस वक्त उनका फायदा इंडिया अलायंस के साथ रह करके।
बिल्कुल।
हर्षवर्धन जी, सवाल यह है कि क्या वो टिके रहेंगे अलायंस में?
नहीं देखिए, अरविंद केजरीवाल जी जब राजनीति के शुरुआती दौर में आए तो उनको एक नाम दिया गया, और वो नाम यूं ही नहीं दिया गया, उनके लिए एक समय में कहा गया कि यू टर्न पॉलिटिशियन है, शपथ लेकर के नहीं आऊँगा राजनीति में, गाड़ी घोड़ा नहीं आऊँगा लूँगा, कांग्रेस के साथ सरकार नहीं बनाऊंगा, ऐसे ढेर सारे मुद्दे। और फिर वो याद है आपको कि भ्रष्टाचार पे क्या क्या लालू जी के लिए बोला, फिर हाथ उठा के खड़े हो गए। तो अरविंद केजरीवाल की राजनीति में लाभ है कि अपना लाभ, वो सब जिसको कहेंगे सबसे स्पष्ट है। लेकिन अभी जब ये अविश्वास प्रस्ताव, ये दिल्ली सर्विस बिल, इस पर जब वोटिंग हो जाएगी और उस वोटिंग के बाद एक नहीं कई संदीप दीक्षित पैदा होंगे। जैसे अभी तक किसी टीवी चैनल वाले ने इधर अजय माकन का इंटरव्यू नहीं किया है। अजय माकन साहब क्यों नहीं दे रहे इंटरव्यू, मैं तो कह रहा हूं कि उन्हें देना चाहिए।
वो इस मुद्दे पर बहुत मुखर थे, बार बार बोलते रहे कि भाई एक नेशनल पार्टी का एक स्टैंड होता है कि जो केंद्र शासित प्रदेश है उसके अधिकार क्या होंगे, उसमें राज्य का अधिकार क्या होगा, केंद्र का अधिकार क्या होगा। कांग्रेस पार्टी दरअसल अपने स्टैंड से इतर जा रही है, वो जो काम कर रही है वो राष्ट्रीय पार्टी के चरित्र के विपरीत है, और जो अरविंद केजरीवाल की पार्टी कर रही है वो उसके चरित्र के अनुसार है।
जी।
तो चरित्र के अनुसार काम करेगी, चरित्र के विपरीत काम करेगी। अभी जब दोनों एक दूसरे के ऊपर फिर हमला बोलेंगे, जो संदीप दीक्षित वाले मसले में हुआ, तो इसके बाद ये खटास बढ़ेगी। हो सकता है कि तुरंत नहीं हो, ऐसा नहीं होगा कि 24 घंटे में ही टूट जाएगा, ऐसा नहीं होगा कि 48 घंटे बाद खत्म हो जाएगा, लेकिन संकट बढ़ेगा। ये 2024 के चुनाव तक रह जाएंगे, मुझे इसमें संदेह दिखता।
IndiaTV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।